बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है। ये गाना जब भी हमारे जहन में आता है तो सिर्फ और सिर्फ 60 और 70 के दशक के बेहतरीन अभिनेता राजेंद्र कुमार की याद दिला देता है, जिन्हें लोग Jubilee Kumar के नाम से भी जानते हैं। अपने बेहतरीन और डैशिंग लुक के लिए मशहूर अभिनेता राजेंद्र कुमार उस दौर के बेहतरीन अभिनेताओं की लिस्ट में शुमार थे, जिन्होंने न सिर्फ अपनी एक्टिंग से बल्कि अपनी पर्सनालिटी से भी हर किसी का दिल जीता है। और यही वजह रही है कि उन्हें आज भी किसी पहचान की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप इनके बारे में तो सब जानते होंगे, पर क्या आप इनकी पत्नी के बारे में जानते हैं कि वो कौन है, क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं? तो जी हाँ सब्सक्राइबर्स, आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको अपने दौर के मशहूर एक्टर रहे Jubilee Kumar की पत्नी से ही रूबरू करवाने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं। साठ और सत्तर के दशक के अभिनेता राजेंद्र कुमार का जन्म 20 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को Sialkot, पाकिस्तान में हुआ था और इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई यहीं से पूरी की। लेकिन मुंबई आने के बाद इन्होंने अपना ग्रेजुएशन पूरा किया। अगर बात करें इनके अभिनय करियर की तो राजेंद्र कुमार ने अपने फिल्मी सफर की शुरुआत 1940 की फिल्म जोगन से की थी, जिसमें इन्हें दिलीप कुमार और नरगिस के साथ अभिनय करने का मौका मिला था। जिसके बाद उन्नीस सौ उनचास में आई फिल्म गूंज उठी शहनाई की सफलता के बाद इन्होंने बतौर मुख्य अभिनेता काम कर खूब नाम कमाया है। साठ के दशक में इन्होंने काफी नाम कमाया और कई दफा ऐसा भी हुआ कि उनकी छह सात फिल्में एक साथ सिल्वर जुबली हफ्ते में होती थीं। इसी कारण इनका नाम Jubilee Kumar पड़ गया था। अपने फिल्मी जीवन में राजेंद्र कुमार ने कई सफल फिल्में दी, जिनमें धूल का फूल, दिल एक मंदिर, मेरे महबूब, संगम, आरज़ू, प्यार का सागर और गहरा दाग जैसी कई फिल्में शामिल हैं। और इन फिल्मों के बाद इन्होंने कई पंजाबी फिल्मों में भी काम किया, जहां इन फिल्मों में इनके अभिनय को दर्शकों द्वारा काफी सराहा गया। यही वजह है कि आज राजेंद्र कुमार बॉलीवुड का एक जाना माना चेहरा है, लेकिन अपने बेहतरीन अभिनय के लिए जाने जाने वाले इस अभिनेता ने साल उन्नीस सौ निन्यानवे में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। लेकिन अगर बात करें इस दमदार अभिनेता की पत्नी के बारे में तो आपको बता दें कि इनकी पत्नी का नाम शुक्ला कुमार है, जो कि एक हाउसवाइफ हैं और इस शादी से इन्हें तीन बच्चे हैं, जिनमें दो बेटी और एक बेटा है, जिनके नाम Kumar Gaurav, काजल तुली और डिम्पल पटेल है। इन्हें मीडिया का हस्तक्षेप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। लेकिन अगर बात करें इनकी खूबसूरती की तो ये खूबसूरती के मामले में किसी से कम नहीं थी। तो दोस्तों, आपको अभिनेता राजेंद्र कुमार की पत्नी के बारे में जानकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।